सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तु ते।
जय माँ इंद्राक्षी। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम स्कंद माता के बारे में चर्चा करेंगे। माँ भगवती आप सभी का कल्याण करें और स्कंद माता की कृपा से आप सबके मनोरथ पूर्ण हो, है ना। और स्कंद माता के स्वरूप के बारे में भी आपसे हम चर्चा करेंगे। भगवती स्कंद माता की जिस साधक ने भी ध्यान से तपस्या की है, तप किया है, भगवती उसे आशीर्वाद देती ही देती हैं। आइए सबसे पहले भगवती स्कंद माता की हम स्वरूप की आपसे बात करें। नवरात्र के पांचवें दिन माँ स्कंद माता की उपासना की जाती है। भगवान स्कंद की माता होने के कारण माँ दुर्गा के पांचवें स्वरूप को स्कंद माता कहा जाता है। आपकी चार भुजाएं हैं। दाहिनी ऊपरी भुजा से आप भगवान स्कंद को गोद में पकड़े हुए हैं और दाहिनी निम्न भुजा में जो ऊपर की ओर उठी हुई है उसमें कमल पुष्प है। आपका वर्ण पूर्णतः शुभ्र है। आप कमल के आसन पर विराजमान हैं। आपके ध्यान पूजन से साधक की पात्रता का सम्यक विकास होता है। इसी के साथ साथ आइए आज के दिन पंचमी के दिन हम भगवती को तिथि के हिसाब से क्या भोग लगाएं, वार के हिसाब से क्या भोग लगाएं, उसकी चर्चा हम आपके संग करते हैं। पंचमी के हिसाब से भगवती को केले का भोग, पका केला अर्पण करना चाहिए और जैसा कि दिन शनिवार है उस हिसाब से गोघृत यदि मिल जाए तो गोघृत अर्पण करें, नहीं तो केवल पका हुआ केला ही भगवती को अर्पण कर दें।
बाद में प्रसाद स्वरूप समझ करके हम उसे ले सकते हैं। साथ ही साथ कल छठा नवरात्रा है, माँ कात्यायनी की कल के दिन पूजा की जाती है। भगवती कात्यायनी को कल की तिथि के हिसाब से, षष्ठी तिथि के हिसाब से क्या भोग लगता है वो भी सुन लें। मधु का भोग लगाया जाता है, शहद का, मधु कहते हैं शहद को, शहद का भोग अर्पण किया जाता है। और जैसे कि रविवार का दिन पड़ेगा उस हिसाब से हम खीर का भोग भी भगवती को कल के दिन अर्पण करते हैं। तो ये तो हुई कि भगवती को क्या भोग लगाया जाता है। और आज के दिन बहुत अच्छे से आप अपनी पूजा पाठ करना ताकि भगवती आपसे प्रसन्न हो, आपको शुभ आशीर्वाद उनसे प्राप्त हो सके। इसी के साथ हमने आपसे कहा था कि हम सिद्ध कुंजी का स्तोत्र की आपसे बात करेंगे। अब देखो, दुर्गा सप्तशती एक बहुत ही अमूल्य ग्रंथ है। दुर्गा सप्तशती रहस्यों से परिपूर्ण है। इसी में पीछे की तरफ जिनके पास नई, जिन्होंने किताबें ली हों, नए ग्रंथ लिए हों, तो पीछे की तरफ 231 पेज पे मिलेगा या उसके आसपास कोई पेज होगा, क्योंकि बहुत लोगों के पास पुराना वर्जन भी है। कुछ लोगों ने हिंदी वाला भी खरीदा है, तो आप अपने हिसाब से ढूंढ लें। सिद्ध कुंजी का स्तोत्रम पीछे की तरफ है। भगवान शिव इसे प्रारंभ कर रहे हैं। शिव उवाच, शिव जी बोले, क्या बोले? अब वो पूरा इसमें वृत्तांत है। और इसमें एक चीज़ जब आती है तो साधक कई बार ये सोच लेता है, जैसे भगवान शिव ने कहा केवल कुंजिका के पाठ से दुर्गा पाठ का फल प्राप्त हो जाता है, तो क्या हम भगवती दुर्गा सप्तशती के पाठ ना करें? नहीं, उनका भाव ये नहीं है। भाव ये है, यदि किसी साधक के पास समय अभाव हो, बिल्कुल भी समय ना हो, तो ऐसे साधक को सिद्ध कुंजी का स्तोत्र तो पढ़ना ही पढ़ना चाहिए। और सिद्ध कुंजी का स्तोत्र की सबसे बड़ी मैं आपको बात बताऊं, इसमें छिपे हुए शावर मंत्र भी हैं। जी हाँ, और सिद्ध कुंजिका के अंदर जो बीजात्मक गणित है वो बहुत ही रहस्यपूर्ण है। उन बीजों का वर्णन करना हर व्यक्ति के बस में नहीं है। जैसे हम बात करें, इसमें मंत्र की बात करें हम, तो आप ये देखिएगा पीछे की तरफ इसके दूसरे पेज पर सिद्ध कुंजिका में अम कम चम टम तम पम यम शम वीम दुम एम वीम हम शम।
ये एक एक बीज रहस्यों से भरा हुआ है। छोटे से बीज में कितना बड़ा विशाल वट वृक्ष समाया हुआ होता है, देखा ना आपने कभी कोई बीज बो के देखिए, कितना विशाल पेड़ उस बीज के अंदर छिपा हुआ होता है। तो ऐसे ही इन बीजों के अंदर मेरे साधकों रहस्य भरे पड़े हैं। सिद्ध कुंजी का स्तोत्र बहुत प्यार से करना चाहिए। और सिद्ध कुंजी का स्तोत्र में हम आपको एक चीज़ और बता दें, यदि जिन साधकों के पास समय बिल्कुल ना हो तो प्रतिदिन की अपनी दैनिक साधना में सिद्ध कुंजी का स्तोत्र जरूर पढ़ें। जिन साधकों ने संस्थान से दीक्षा ली है, हमने उसमें भी इंद्राक्षी स्तोत्र और साथ में सिद्ध कुंजी का स्तोत्र उनको भेजा है। क्यों? सिद्ध कुंजी का स्तोत्र वास्तव में बहुत ज़्यादा अपने आप में शक्तिशाली है। हाँ, आप संस्कृत में सिद्ध कुंजी का नहीं पढ़ पाते तो आप इसे हिंदी में भी पढ़ सकते हैं। जी हाँ, ऐसा मन में ना लाएं कि हिंदी में दोष लगेगा, संस्कृत में ही फल मिलेगा। बात है भावना की। आप चाहे कितने भी संस्कृत के विद्वान क्यों ना हों, लेकिन आपकी भक्ति में और माँ के ऊपर यदि भावना नहीं है, आपके भाव नहीं जगे, तो आप मान लेना आपकी भक्ति भी नहीं जगेगी। बात है भक्ति की। बिल्ली ने कौन सा पाठ किया था? भगवान राम को पुकारती रही, पुकारती रही, बस राम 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 करती रही, और देखो कैसे भगवान राम उन्हें मिल गए, है ना। तो भाव भाव से भगवान प्राप्त होते हैं। तो आप अपने भाव को अच्छा बनाएं, भाव को मजबूत बनाएं, फिर देखें कि आपको कितना अच्छे लाभ की प्राप्ति होती है। ऐसे ही भगवती की अष्टोत्तर नामावली है। भगवती के 108 नाम हैं। भगवती के अष्टोत्तर नामावली भी बहुत कीमती है, वो मैं आपको कल के अंक में बताऊंगा। और मैं अपने सभी साधकों से, सभी भगवती से प्रेम करने वालों से एक ही बात कहूँगा कि जिस ये जिस प्रकार के हमारे ये अंक चल रहे हैं, इन अंकों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप पहुंचाएं, शेयर करें। देखो भाई, हमारे दो चैनल हैं, एक इंद्राक्षी धाम के नाम से है, एक हमारे नाम से है Prof.Dharmender sharma। जो मेन चैनल है फ़िलहाल ये है, इस पे आप बहुत बड़ी संख्या में हमसे जुड़े हैं। तकरीबन 16 लाख की संख्या एक बहुत बड़ी होती है, 16 लाख की संख्या में आप हमसे जुड़े हैं। इंद्राक्षी धाम बहुत बाद में प्लेटफॉर्म खड़ा किया गया। और फेसबुक पेज पे भी करीब 1 लाख के आसपास आप हमसे जुड़े हुए हैं हमारे नाम से।
तो हम चाहते हैं धीरे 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 ये धर्म की ज्योति घर घर तक पहुँचे। बहुत लोग वास्तविक स्थिति को नहीं समझ पाते हैं। अब जैसे सिद्ध कुंजिका को लेकर ही बहुत लोगों में बहस हो जाती है कि नहीं, उसमें तो लिखा है कि इस पाठ की आवश्यकता नहीं है। तो भाव समझो, उसमें क्या वो भाव है। ऐसे ही बहुत लोग अर्थ का अनर्थ कर देते हैं, बात समझ नहीं पाते हैं। तो मेरे साधकों, सिद्ध कुंजी का स्तोत्र समय निकाल करके, बहुत गोपनीय स्तोत्र है और कैसे भगवान शिव पार्वती से कह रहे हैं कि ये बहुत गोपनीय है, इसे हर किसी को नहीं बतलाना चाहिए। लेकिन परोपकार की भावना से हमारे ऋषियों ने इसे साधकों के लिए बताया। धीरे धीरे ये साधकों से पुस्तकों में आया, गीता प्रेस में आया और जगह जगह। तो ऐसी चीज़ें जिनसे जन कल्याण हो, वो घर घर में ऐसी पुस्तकें होनी चाहिए, ऐसे स्तोत्र होने चाहिए। आइए आज की ध्यान साधना में हम ध्यान करते हैं माँ भगवती का, माँ स्कंद माता का।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरात् स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी भापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुसुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दाम समप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवती का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है।
ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। मेरे साधकों, आपका बहुत प्रेम हमें प्राप्त हो रहा है और ये प्रेम ऐसे ही हमें प्राप्त होता रहे। हम भी भविष्य में आपको ऐसे ही प्रेम करते रहेंगे। जो भी कुछ ज्ञान का खजाना हमारे पास टूटा फूटा है, जो भी है, वो हम कतई भी उसमें बचाने का प्रयास नहीं करेंगे, उसे ऐसे ही आप सबके संग बांटते रहेंगे। आप सब सुखी रहें, संपन्न रहें। भगवती स्कंद माता, भगवती इंद्राक्षी आप सबका कल्याण करें। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम करते हैं। जय माँ स्कंद माता।
मैं, अब मेरा बेटा है जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है अभी, तो वो क्या था, मेरी कोई बात नहीं मानता था। सालों तक मेरा उसका झगड़ा चलता रहा और मेरे जो जानकार लोग थे उनसे मैं कहता था भाई मैं इससे हार जाता हूँ, क्योंकि मैं इसे कहता हूँ सुबह जल्दी उठा कर, ये कभी उठता नहीं है। क्या हुआ कि मैं आपसे मिला आकर, कुछ आपने उसके लिए भी उपाय बताए, जो सारे उपाय मैं ही कर रहा हूँ। और आपको सुनकर बड़ी हैरानी होगी इस बात की कि जिस बच्चे को मैं कभी पूजा के लिए कहता था कि हनुमान चालीसा करो, तुम ये करो वो करो, वो कुछ नहीं करता था। आज मैं बड़ा हैरान हूँ कि सोमवार के दिन वो उठता है, खुद ही जो है वो मेरे घर में बेल का पेड़ भी लगा है, बेल के पत्ते तोड़ता है और उनके ग्यारह सेट बनाता है। कहाँ से उसने लिया मुझे पता नहीं, और भगवान शंकर पर जाकर जल चढ़ाता है, उन पर राम राम लिखता है। और ये सब जो मैं ये समझ पाया हूँ कि जो मैं दो महीने से आपका ये जो कर रहा हूँ मंत्र का जो है, तो मेरे ख्याल में इससे बड़ी उपलब्धि तो और कोई हो नहीं सकती। धन्यवाद।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिलें प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह दस बजे से शाम छह बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।